जी हाँ दोस्तों यह सुनने में एजिब जरूर लगता है कि क्या केले और भिंडी जैसे फसलों से भी राखियां बनाई जा सकती हैं तो दोस्तों यह सच है कि 36 गड़ के जांजगिर चापा जिल्ले में एक किसान के आइडिया पर महिलाओं ने यूनिक कॉनसेप्ट के साथ राखिया बनाई हैं ये राखियां किसी आम रेशे से नहीं बलकि गाउं की मिट्टी में उगाय जाने वाली फसलों के रेशे से बनी हैं जिन में सामिल हैं केला, अलसी, भिंडी और इस्थानी इस्तर पर उगाय जाने वाले सबजी, अमारी और चेंजभाजी पूरी तरह से हाथ से बनने वाली इस राखिय को बनाने में कापी समय लग जाता है इसके लिए इंदिरा गांधी क्रिसी विस्वी द्याले और पंजाब नेशनल बेंक क्रिसक प्रसिक्षण अभ्यान भी महिलाओं को मदद देने को तयार है दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, सुरुआत में महिलाओं ने मिलकर 200 राखियां बनाई थी फिर उन्होंने नया रायपूर में इनका इस्टॉल भी लगाय था जहां इन्हें कापी अच्छा पसंद किया गया, फिर उन्होंने दो लाक राखियां बनाने का निणा लिया कई सरकारी विभागों के अपसरों ने अपने डिपार्टेमेंट के लिए इनी राखियों का ओर्डर दिया है वहीं कनाड़ा, जर्मनी और अमेरिका में भी रह रह भारतियों ने इस और्गेनिक और हैंडमेड राखियों का ओर्डर भेजा है इन राखियों की कीमत फिलाल 50-100 रुपे तक रखा गया है तो दोस्तों, आई होप की मेरे ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्स्राइब करके पेला आइकन को प्रेस कर लीजिए